बरब दोस्तों यहांपर आगर अधि बोल्ल hp फ्रेट ले रहा हूं अल्ली में एकचली एंटर हुवा है अभी और इसит यह Whenever प्राइज जोन के बेसिक पर मैं जाह एत्णिमेया और मैंने रहां प्राइसेथ और मैंने क्यूव लिए मैं आपको समझाय हैं फैड राइड शोल्डर एंड गॉन अभी यह जो सेट यह जो लाइन है इसको यह ब्रेक करेगा तो मैं अभी यहाँ पे एंट्री बना चुका हूँ तो मैं आपको दिखाता हूँ यह मेरे को जैसे यह बन रहा था ने एक तो देखो यहाँ पे वी शेफ बना हुआ है एक दम complete V-ship तो V-ship बनने के बाद यह यहाँ पे retest लिया और यहाँ पे क्यों मैंने box बनाया हूँ मैं आपको यह भी दिखाता हूँ तो यह जो zone है यह accumulation zone थै तो accumulation zone पे यह आया ठीक है तो जैसे यहाँ पे retest लिया एक मिनिट पर retest confirm हो गया और जैसे यहाँ पे retest लेने के यहां पर एंट्री बढ़ाया थीक है तो यह अभी फाइब मिनिट में चल रहे है तो अभी यह चल रहे है तो मेरा टार्गेट करीवन करीवन यह हाई तक बनेगा तो अभी देखते हैं यह कहां तक चलता है ठीक है तो stop loss जो है आपको यहां पर लगाना है ठीक इसके नीचे यह फिर अब तो बड़ा सा नीचे यहां लगा दो यह ज्यादा सेफ रहेगा यह आपका stop loss यहां पर होने से बेटर है ठीक है तो आप यहां पर stop loss लगा और continue करो ओके अगर यह प्राइस एक्शन यह कंप्लीट प्योर प्राइस एक्शन देखो क्या मस्त हैड इंशोल्डर बना है ओके रड़ेट फज्या अभी जोन में यहां पर एक कैंडल है ठीक है और इसके अंदर यह सारे कंडल पर चुक्त है और चल रहा है और मैंने अपना ट्रेट फिलाल फ्री कर लिए कैसे यह नीचे आया मेरा stop loss अब लोगों पता यह नीचे लगा था यह मैंने यहां सब्सक्राइब कर लिए अब मेरा stop loss अब हो जाता है फिलाल मेरे pocket से कुछ नहीं जाने वाला सो यह continue अब चलेगा यहां से अगर अभी यहां पर जो trade है अगर यह upside break करता है तो मेरा यह trade continue होगर मैं कुछ fresh quantity भी आड़ करूगा लेकिन अगर यह नीचे मेरा stop loss हीट कर देता है तो मैं थोड़ा wait करूगा बिकाज यह एक जोर और है जहां से बाइंग आ सकते हैं चांस से बाइंग आ सकते हैं तो थोड़ा मैं वेट करूगा यहां मैं देखता हूं क्या प्लान करूगा फिलाल मेरा यह trade चलता है मैं अपडेट अप्डेट अपको बात देता हूं भाई यह ब्रेक करना स्टार्ट कर दी है इस बॉक्स को अपसाइड की और ब्रेक कर रहा है तो मैं अभी पांच मिनिट का कैंडल का इसका देखता हूं क्या कंडिशन होता है इसक अब बंदू जा रहा है जा रहा है यह उपर जा रहा है तो मैंने चोटा पोजीशन फिरसे लेड़ी है यह यहां बेखते हां क्या होता है मंजे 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 मंझे कि जा रहा है बंदू आरा रहा है इसां एक मिनट में देखते मिन नीचे का वालियूम लेखते में अंud ँभापटे मेरा आ चार्लन को मॉनॉब पाइब यह मेरा फिर्स टारगेट को हीट करने की डिए फिर देख डें क्या होता चलाइज पहला तो सही सही क्लोज हो गया है अगला कैंटिल को अगला गैँ पहलों सकते हैं तो यह का दो अगि लुक्त तोटे से पुजीटिन इसवाली करोगा यहां पे पुजीशन तोड़ा से पाली कर देते हैं हलके कर देते थोड़ा से चुटे-चुटे लोट निकले ता मेरा तरगे तरगे डण तो पढ़िया हुआ एकदा मस्ट्रेड है अब मैं दो लॉट पुड़ा सा कंडीनियू रखोगा यह मैं आगे ले जाओंगा तो चलते हैं क्या होता है आपको अप्टिर्टी तो बात बहुत सिंस मेरा पुरा ठरेड को ज आपके ट्रूक कर लिया है और चटरल पलड़ेट यह पूर फीत कर लिया तो मेरा एक्सल को भी तो क्या हो जाएगा उससे यह वाला प्रॉफिट भी में पैसे आ रहें आने दो रुप्त क्यों हो तो फिलाल एक दुख वरी कब यह यह वाला कंडल इस जोल से नीचे इस तॉप होए लेकिन फिर भी बंद में दम तो आई यह देखें वालिम दिख रहें आपक तो हमारा अगला टार्गेट मैं यहां कर देता हूं यह तो यह देखा जा रहा है कि नीचे की और आ रहा है तो अभी मेरा जो आगे का प्लानिंग है वो कैसा होना चाहिए देखिए यह हम लोग आते त्रेडिंग वियू में यह हमारा है एड और शोल्डर प्रेकाउट रे आँ अब अभी सीक्यंट अगैब मैं यह बोलें लेकिन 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 आगरी सब्यों और यह क Holz जो कमचिए अग्या यहां से दिखने का चांस है, अभी यह मैं क्यों बोल रहा हूँ, इसके पीछे रीजन में आपको दिखाता हूँ, मैंने अभी आपको दिखा है, यहां से जो गए ना, जो बाबू लोग बैटके गए इसमें, उन्हें वालियूम बहुत मस्ता, अच्छा गासा वालियूम था हम लोग इसमें देखते हैं, अभी यहां पर वॉलियूम अच्छा है, इस वाले गंडल में अच्छा वॉलियूम है, तो अब बहुत एँ फोड़ा वालियूम शेया, अगर हो गया, और ब्रेकाउट हो गया अच्छे वालियूम देसा, आगे का, हम प्लैन कर सकते हैं, 50 में 50 में अगर आ गया तो फिर में यहां थोड़ा सा एंटरी लोगा 50.51 कि ऐवा सका क्षैट करते हैं है यह देखते क्या होता है कुछ न कुछ तो होगा ठीक है तो देखते हैं क्या news कि यहां पर यहां पर चोटा सा एंट्री बना लिया यहां पर तो यह वाल्यू भी अच्छा खासा आया लेकिन उपर सेल कराम नहीं है बहुत बढ़िया सेल उपर से तो अब देखते हैं यह जो जोन है जिसमें काफी प्रॉब्लम होरी इसको पर जाने में करता है कि नहीं करता वॉल्यूम तो ठीक ठाक लग रहा है मेरेको तो एक मैंने चोटा सा और एंट्री बना लिया अठिक मैंने यह नीचे लगा लिए क्योंकि यह मेरा ऐसे नॉर्मल एंट्री है तो मैं ज्यादा स्टॉपलोस नहीं लेना जाता इसको मेरा नीचे का एंट्र होके नीचे आ रहा है तो यह ब्रेक करना कफे मुश्किल लग रहा है यह पता नहीं क्या होगा देखते हैं क्या हो तक थोड़ा और वेट कर लेते हम लोग यहां पर हमारे बायर्स भी थोड़ा से थखार के बैट रहे नीचे यह दरा वॉल्यूम देखें वॉल्यूम दिर लोड़ा से कमजोर पढ़ रहे हैं यह बस चगह निकाल देना एक बात बात बन जाएगे ठीक है वेट करते हैं है थो इंटल चल रहे है तो इसे धी बॉल्यूम हाना चाहिए सब्सक्राइब अभी चितने कंडल बने उससे अभी वाला गंडल गई तो बन गई तो मजा आजाएगा यह वाली कंडल तो नीचे स्टॉब होगे लाइन के ठीक नीचे स्टॉब होगे अगला गंडल देखते हैं अब मुझे अगले गंडल के लिए भी वेट करना पड़े हो प्रेंगल प्रेंगल बन रहा है और मैं आपको यहां दिखाता हूं यह एक लाइन पर रहते है और लोग धीरी दीर उपर साइड की और शिफ्ट हो रही है और यहां ब्रेक आउट हो सकता है तो एसंडिंग ट्राइंगल शेप यहां पर फॉर्म हुआ है और मज़ेदार बात यह कि यह कैंडल ने ब्रेक करने की कोशिश कर दिया पूरा अगर इसने कर दिया तो फिर तो हम यह जंग यह जंग हम ज एक मिनिट और बाती है तो यह अपना पांच मिनिट वाला केंडल भी उपर क्लोज हो जाएगा अगर पांच मिनिट का कंडल उपर क्लोज हो जाता तक अपने फूफल कंफरमिशन मिल जाएगा थोड़ा दीख थोड़ा सबर करो दोस्तों पांच मिनिट के गंडल ने तो दगा दे दिया वो एक्जकली नीचे आके स्टॉप हो गया लेकिन अब नया गंडल का फॉमिशन स्टाट वाएगो भी उपर ही जाने का प्लैन कर रही है तो देखते हैं देखते हैं देखते हैं यस देखना ही पड़े हो पय भी पर जाने की लेकिन उपर से वहाली कंडल ना उपर गई थी न यह वाली कंडल इसके बरावर वॉल्यूम भी मस्टा लेकिन नीचे इसीलिए है वॉल्यूम तो इसका हाफ ही है लेकिन सेलर्स बहुत जादा बड़ा बना है मतलब अगला कंडल बहुत जूज रहा हम इसको एक मिनिट में देखते आपको मजा आ जाए यह देखे एक मिनिट का कंडल उपर गया लेकिन उपर सेलर पुरा इससे दवा दिया बुरी तरह से अब यह अगला कंडल भी कोशिश कर रहे लेकिन सेलर के बज़े मज़ेदर बात पता है क्या है इसमें यहां पे इस जोन में बाइयर्स भी बहुत घ्रसफी बाइग कर रहें यह कंडल नीचे तो आया दा लेकिन इस कंडल को आप देखो नीचे आती इसको उफर धका मार दियो हैं मतलब इस जोन में खतर्णक बाइड यहां पर तो देखते हैं देखते हैं मज़ा रहा है लेकिन यह टग ओफ और ना मेरे को बहुत मज़ा आता है देखने में किसी प्रूशल जोन में इस तरह जो टग ओफ वर होता है वो देखना लाएं कि वॉल्यूम भी देखो और इनकी फाइडिंग भी देखो मस्त जा रहे हैं इनों जो कि आपको मैंने यह बोला था कि यह जो जोन है यहां एक बार दोबार टेस्ट हो चुक है यह थर्ट तैम यह टेस्ट होना है अगर यहां से ब्रेक करते मुझे लग रहे है ब्रेक करके शाम तक यह थोड़ा सा रेस्ट करने के बाद अगर गाड़ी यहां से निकल गई तो लंबी दूरी तक जाने का यह पावर रखता है ठीक है तो यह मेरा फॉस्ट टार्गेट हीट होने वाले मज़ा रहे हैं मज़े ही मज़े ही मज़े जो भी हो यह मार्केट का खेले वही हमारा कोई रोल नहीं है मार्केट अपने हिसाब से चलते हैं अच्छा मार्केट कभी भी नहीं चलेगे या भी यह वालियूम लाजवाभ वालियूम आया है तीके आखरी दो कैंडल में वालियूम ने तबाई मचा दिया अब ये ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है अब ब्रेक आउट हो चुक है भई अपने पांच मिनिट के कैंडल में ब्रेक आउट हुआ है और अच्छे में बठाएगी और फिर बस स्टार्ट करेगी यहां पर तो कुछ भाई लोगो नहीं यहां पर एंट्री लिए होगा इसलिए बार यह नीचे आया एक को बठाने के लिए तो अब यह शायद ऊपर निकल जाएगी ठीक है तो देखते हैं क्या होता है यह जा रही है बस में पिस बैड़ गहे क Pengal ऐ tas yeah रख चड़ reward यह ब अइस चलने को यह फिरी हुए क्वा dużo टो एट पूरा देखो ये पूरा निकलनी के तियारी में निकल गया निकल गया निकल गयात निकल गया था पर ली कर लीत हूं ठीक है यह मेरे प्रॉफिट बूप तोड़ा कर लेता हूं यहां पर बस तोड़ा मेरे टार्जेट को टच कर दो भाया टच कर दो टच कर दो अश्वास बड़िया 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 श्वास अरे बड़िया मजे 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 तो च तो इस तरह से हमने आज बड़िया है एंड शोल्डर पैटन का ट्रेड किया मैंने आज आपको दिखा है एक तो हैंड शोल्डर ब्रेक आउट मैंने आपको दिखाई एक यह एक यह एक यह दोनों आपको अच्छे इंफॉर्मेशन देता है वाल्यूम को ही इंडिगेट करता है वाल्यूम के मुवमेंट को काफियत तक रिप्रेजन करता है तो बढ़िया चल रहे हैं बढ़िया है मजे मजे तो इसलते हैं आगे मेरा यह लॉट कंडीनियू चलेगा अब अगर आगे कुछ ह होता है तुम आपको बताओंगा देखो दो मिनिट के लिए मैं यहां स्क्रीन के सामने हटा किया और यह रिखे यहां कूफवान आगया तो पूरा मेरे एंट्री पॉइंट से सौ पीप तक दे गया मैं देखा है नहीं चला गया था अभी आकर देख रहा हूं यह मामला यह घ्र तो यह फिलाल यह यहां इतना है अब यह मूब्मेंट मेरे से छूरी अगर यहां तक मैं रहता आप से मैं बुक करने पाया तो जो भी हो मैं सो गहीं नेक्स्ट करते हैं और क्या कर सकते हैं वेट करना हमारा काम है तो मेरा टार्गेट करने वाल है तो मेरा टार्गेट डन होने वाल है बस यह मैंने अपना टार्गेट सेट कर दिये तो मेरा टार्गेट यह जा रहा है मैं बहु अभी कर दें बहुत लिए इन एक लॉट तो एक जीट कर दिया ऑक इसे वी मैं फिर देखेंगे तो आज के लिए almost done अभी अगर ये नीचे आ जाता है I mean यहां आता है अगर then मैं फिर से लोगा तो आज का प्रेट मेरा कंप्लेट हो गया बहुत बढ़िया तो थेंक यू और सबको राम राम आपको प्राइज एक्शन अच्छा लगाओ तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और थेंक यू अगें